Hello students, welcome back to the channel BiologywithPoonamLukhladiya. I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे और आप लोगों की स्टडीज़ भी बहुत अच्छे से चल रही होंगी। तो हम लोग centrifugation के बारे में पढ़ रहे थे। इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिफरेंशियल centrifugation के बारे में पढ़ा था और इस वीडियो में हम density gradient centrifugation और उसके टाइप के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो तक जा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं density gradient centrifugation से। पहले हम पढ़ लेते हैं कितने टाइप का होता है। Density gradient centrifugation डेंसिटी के ऊपर बेस्ड होता है और ये दो टाइप का होता है। पहला रेड जोनल अल्ट्रा centrifugation और दूसरा equilibrium density gradient ultra centrifugation. इसी को आइसोपेक्निक अल्ट्रा centrifugation भी कहते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि density gradient centrifugation क्या होता है। देखो, density gradient centrifugation में क्या होता है कि जो सेपरेशन होता है हमारे पार्टिकल्स का, उस, उसका रिलेशन किससे होता है, मतलब मेनली किस पे डिपेंडेंट होता है? डिपेंडेंट होता है मेनली वो डेंसिटी पर, सॉल्यूशन की डेंसिटी पर। जैसे कि आप इस सेंट्रीफ्यूगल ट्यूब में देख सकते हो, यहाँ पे हमने सुक्रोज सॉल्यूशन डाला हुआ है। सुक्रोज क्या है, यहाँ पर डेंसिटी ग्रेडियंट बनाने का काम करता है, ठीक है। एक तो सुक्रोज हम यूज करते हैं और एक होता है सीजियम क्लोराइड, ठीक है। सीजियम क्लोराइड को मेनली इसलिए यूज करते हैं क्योंकि इसमें ना शार्प ग्रेडियंट आता है, ठीक है। सपोज यहाँ पे ये हमारा सुक्रोज वाला है तो इसमें ग्रेडियंट्स आ रहे हैं, आप ऐसे देख सकते हैं यहाँ पे, है ना, ये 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 डेंसिटी में वेरी कर रहे हैं। तो सबसे ऊपर जो डेंसिटी होती है वो लो होती है और सबसे नीचे जो होती है वो हाई डेंसिटी होती है, ठीक है। हम जो density gradient centrifugation का इस्तेमाल करते हैं उससे क्या होता है कि अल्ट्रा centrifugation की रिजॉल्विंग पावर जो होती है वो बढ़ जाती है, ठीक है। आगे बात समझ में। अब हम पढ़ते हैं डेंसिटी ग्रेडियंट के टाइप। तो डेंसिटी ग्रेडियंट में हमारा फर्स्ट टाइप है rate zonal ultra centrifugation. Rate zonal ultra centrifugation में जो सेपरेशन होता है पार्टिकल का, that is dependent on sedimentation coefficient, और जो हमारा सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट होता है वो मास और साइज के ऊपर डिपेंड करता है। ये मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आपको समझाया, आप उस वीडियो में, आ, पढ़ेंगे और इस वीडियो तक जब आएँगे तो आपको वो पता चल जाएगा वो मास, मास और साइज पे कैसे डिपेंडेंट होता है, ठीक है। तो चलिए हम रेट जोनल अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूग को करते हैं। तो इसके लिए क्या करते हैं कि सैंपल को हमारी अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूग या centrifugation ट्यूब जो होती है उसके अंदर डाल लेंगे, ठीक है। सैंपल डाल लिया, फिर उसके अंदर स्टेबलाइजिंग सुक्रोज ग्रेडियंट डाल लिया, सीजियम क्लोराइड, वो अकॉर्डिंग टू नीड और अकॉर्डिंग टू द मटीरियल होता है, ठीक है। तो हम समझने के लिए ये डाल लेते हैं। तो स्टेबलाइजिंग सुक्रोज ग्रेडियंट हमने डाल लिया, ठीक है। अब डालने के बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेंट्रीफ्यूग करेंगे इसको, सेंट्रीफ्यूग। जब हम इसको सेंट्रीफ्यूग करेंगे तो अब जो हमारी ये टेस्ट ट्यूब है इस टेस्ट ट्यूब के अंदर जो सैंपल है, सैंपल जो है अब वो अकॉर्डिंग टू द डेंसिटी वो मतलब मूव करने लगेगा, ठीक है। डेंसिटी के अकॉर्डिंग अब क्या करने लगेगा, मूव करने लगेगा। कैसे, देखो ये सपोज हमारा सैंपल का ये एक पार्ट है और ये सैंपल का हमारा दूसरा पार्ट है, इसको दूसरे कलर से बनाते हैं, ये हमारे सैंपल का दूसरा पार्ट है, ठीक है। अब ये जो सेपरेशन हो रहा है ना, ये सेपरेशन हो रहा है हमारे डेंसिटी के बेस पे, ठीक है, सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट के बेस पे। देखो अगर हमारे सैंपल का सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट ज़्यादा होता है तो ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, वो फास्टली मूव करेगा। हाई सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट होने की वजह से वो हाईली मूव करेगा। हाईली मूव करेगा मतलब ऊपर से नीचे की साइड को जाएगा। कैसे करेगा, ऊपर से नीचे की साइड को जाएगा। तो यहाँ पे नीचे की साइड जल-, ज़्यादा जल्दी कौन जा रहा है, ये वाला सैंपल। तो ये कैसा है, ये वाला सैंपल हमारा कैसा है, हम्म, ये है हमारा फास्ट सेडिमेंटिंग कंपोनेंट। कैसा है हमारा, फास्ट सेडिमेंटिंग कंपोनेंट। और इसका सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट कैसा है, हाई, ठीक है। और ये जो दूसरा वाला है ये कैसा है, ये है स्लो सेडिमेंटिंग कंपोनेंट। तो इसका सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट कैसा है, लो, ठीक है। यानी कि जो, अ, सैंपल का हमारा मॉलिक्यूलर का साइज बड़ा होगा उसका सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट जो है वो ज़्यादा होगा और वो फास्ट मूव करेगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से फास्ट मूव करेगा। अब इसका क्या है, अब इसको हम फ्रैक्शन कर देंगे इसका। कैसे, अब ये फास्ट मूविंग है तो सबसे पहले ग्रीन वाला हमारा सेपरेट आउट होगा, ठीक है। यहाँ पर ये फास्ट सेडिमेंटिंग कंपोनेंट रखे हुए हैं तो ये जल्दी से सेपरेट आउट होगा। तो हमारे पास, हमको यहाँ पे दो टेस्ट ट्यूब की ज़रूरत पड़ेगी। पहली टेस्ट ट्यूब में तो हम वो सैंपल निकालेंगे जो कि फास्ट सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट रखा हुआ है, ठीक है। तो ये हमारा पहले ये सेपरेट आउट हो जाएगा। इसको सेपरेट आउट करने के बाद में हम दूसरे अपने सैंपल को ऐसे सेपरेट आउट कर लेंगे। तो इस तरीके से रेट जोनल अल्ट्रा centrifugation में हम हमारे सैंपल का centrifugation करते हैं, ठीक है। उसको सेडिमेंट करके उसका centrifugation हम लोग इस तरीके से करते हैं, ठीक है। अब इसमें हमें प्रिंसिपल तो समझ में आ गया। अब हम देख लेते हैं कि अगर हमारा सैंपल हमको कोई मिल जाता है इस तरीके से तो उसमें हम क्या क्वेश्चन है मेन जो कि हमारा इम्पोर्टेंट हो सकता है। उसमें ये होगा कि हमारे सैंपल में कि मॉलिक्यूल जिसका बड़ा होगा उसका सेडिमेंटेशन कफिशिएंट जो होगा वो हाई होगा और वो जल्दी से मूव करेगा, ठीक है। और जिसका सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट कम होगा वो स्लो मूव करेगा और स्लो ही वो सेडिमेंट होगा, ठीक है। तो हम फास्ट सेडिमेंटिंग कंपोनेंट को पहले सेपरेट आउट कर लेंगे और जो स्लो सेडिमेंटिंग कंपोनेंट होगा उसको हम बाद में सेपरेट आउट कर लेंगे। तो ये तो हो गया हमारा रेड जोनल अल्ट्रासेंट्रीफ्यूगेशन। नेक्स्ट है हमारा इक्विलिब्रियम density gradient centrifugation. ठीक है, यहाँ पर भी सेपरेशन किसके बेस पे हो रहा है, डेंसिटी के बेस पे, लेकिन यहाँ पे क्या ऐड ऑन किया हुआ है वर्ड, इक्विलिब्रियम density gradient. मतलब जब हमारे सैंपल की, सैंपल के अंदर जो भी हमारा पार्टिकल है उसकी डेंसिटी हमारे सॉल्यूशन की डेंसिटी, सॉल्यूशन की डेंसिटी के बराबर हो जाएगी तो वो सैंपल वहीं पर रुक जाएगा और उसी के बेस पे हम उसको सेडिमेंट कर लेंगे। जैसे कि हमारा ये वाला सैंपल है, सैंपल के अंदर हमने हमारा, जैसे कि ये टेस्ट ट्यूब में हमने पढ़ा था, है ना, हम ग्रेडियंट डाल देंगे, स्टेबलाइजिंग कंटेंट डाल देंगे हमारा, ये स्टेबलाइजिंग सुक्रोज ग्रेडियंट सपोज हमने लिया है, ग्रेडियंट डाल दिया, उसके अंदर हमने सैंपल हमारा लोड कर दिया। तो जब हम सैंपल लोड कर देंगे और उसको सेंट्रीफ्यूग करेंगे तो जिस सैंपल की जो डेंसिटी उसके साथ मैच करती होगी, सॉल्वेंट के साथ सॉल्यूशन के अंदर मैच करती होगी, वो सैंपल वहीं पे जा करके रुक जाएगा। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, सपोज सैंपल ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है। हमारा सैंपल नहीं, मतलब सैंपल के अंदर पार्टिकल्स, ये हमारा सैंपल, सैंपल के अंदर ये पार्टिकल्स है। तो एफ कहाँ पे जाके रुकेगा, जहाँ पर उसकी सेम डेंसिटी की पोजीशन आ जाएगी। और यहाँ पर एफ की जो डेंसिटी है वो कितनी है, 1.25। ठीक है, ई की डेंसिटी कितनी है, 1.22, डी की कितनी है, 1.9, वन नाइन, सी की कितनी है, 1.15, बी की कितनी है, 1.11, ए की कितनी है, 1.09। मतलब यहाँ पे कहने का ये है कि पार्टिकल ऐसी जगह पे जाके रुक जाएगा जहाँ पर उसकी डेंसिटी सॉल्यूशन की डेंसिटी के बराबर हो रही होगी। ठीक है, तो इसमें हमारा मेन क्वेश्चन क्या आ सकता है कि भाई माइटोकॉन्ड्रिया की जो डेंसिटी होगी वो कितनी होगी, किस डेंसिटी पे जाकर के वो रुक जाएगा, सेपरेट आउट हो जाएगा, वो 1.18 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में। पेरोक्सिसोम 1.2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के डेंसिटी पे जाकर रुक जाएगा। लाइसोसोम 1.12 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब की डेंसिटी पे जाकर रुक जाएगा। क्यों? क्योंकि ये हम ये तो ऐसे सैंपल का हम कैसे centrifugation करेंगे, इक्विलिब्रियम density gradient के बेसिस पे। ठीक है, आ गई बात समझ में? तो यही है हमारा density gradient का जो कि हमको पढ़ना था। ठीक है, ठीक है, तो I hope आज इस वीडियो में जो हमने डेंसिटी के बारे में, density gradient centrifugation के बारे में पढ़ा है, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया या कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वैसे मैंने सारे पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश की है जो भी हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसमें से पूछा गया है आज तक। ठीक है, सी यू ई टी के एग्जाम में भी पूछा गया है, तो वो सारे पॉइंट्स को मैंने कवर करने की पूरी पूरी कोशिश की है। तो I hope आप सब लोगों को ये समझ में आ गया होगा। इसकी क्विज़ मैं बाद में कराऊंगी।
और अगर आपको समझ में नहीं आया या फिर कोई भी क्वेश्चन है, कोई डाउट है कहीं पे भी, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसको आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। ठीक है, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं kindly do subscribe, bell icon को प्रेस करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि अगर आप बेल आइकन को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ में प्रेस कर देंगे तो जब भी मैं नई वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, तो फिर आप उस वीडियो से अपने नोट्स बना लीजिएगा। ठीक है, thank you for watching, take care, God bless you all.